हेलो दोस्तों, नमस्कार। Omy Tech चैनल के इस नए वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं कि आपकी 33 साल की नौकरी पचास हज़ार रुपया बेसिक सैलरी और पच्चीस हज़ार रुपये तक बढ़ सकती है आपकी pension. जान लीजिए किस प्रकार से बढ़ेगी और क्या क्या इसके नियम हैं। तो दोस्तों, ये pension से संबंधित एक बहुत बड़ा गुड न्यूज है। अब देखिए, मैं इसमें बता बता देता हूँ कि प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉइज़, जितने भी प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉइज़ हैं, को बहुत ही जल्द राहत मिल सकती है। कर्मचारी भविष्य निधि यानी कि ईपीएफ में अंशदान करने वाले शाखा कर्मचारी की pension एक झटके में 300 प्रतिशत तक बढ़ सकती है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि epfo की कर्मचारियों की pension योजना में अधिकतम pension पंद्रह हज़ार रुपया बेसिक सैलरी पर सीलिंग की हुई है। ये बात मैंने आपको पहले भी समझा चुका है। मतलब आपके शरीर भले ही पंद्रह हज़ार रुपया महीने से ज़्यादा हो, लेकिन आपकी pension की गणना अधिकतम पंद्रह हज़ार रुपया सैलरी पर ही होगी। टॉपिक नंबर पहला है कि कई गुना तक बढ़ सकती है आपकी pension. तो किस प्रकार से बढ़ेगी, आइए हम इसे जान और समझ लें। सुप्रीम कोर्ट की सीलिंग को खत्म कर सकता है, ये मामला विचाराधीन है और लगातार इस पर सुनवाई चल रही है। कर्मचारियों की pension की गणना आखिर सैलरी यानी हाई सैलरी ब्रैकेट पर भी हो सकती है। इस सैलरी से कर्मचारियों की pension में कई गुना की बढ़ोतरी संभव है। यानी कि eps के तहत pension लेने के लिए शर्त यह है कि 10 साल तक कर्मचारी भविष्य निधि में योगदान करना जरूरी है। वहीं 20 साल की सर्विस पूरी करने पर दो साल का बजट मिलता है। आइए समझते हैं कि सीलिंग हटाने में कितना अंतर आएगा। दोस्तों, कैसे बढ़ेगी आपकी pension? देखिए, मौजूदा व्यवस्था के मुताबिक अगर एक एम्प्लॉय एक जून 2015 से कहीं नौकरी कर रहा है और अगर वह 14 साल नौकरी पूरी करने के बाद pension लेना चाहता है तो उसकी pension की गणना पंद्रह हज़ार रुपये पर ही होती है। भले वो कर्मचारी बीस हज़ार रुपये की बेसिक सैलरी में हो या फिर तीस हज़ार रुपया हो, या पुराने फार्मूले के मुताबिक एम्प्लॉय को चौदह साल पूरे होने से दो जून 2030 से करीब तीन हज़ार रुपये pension मिलेगी। Pension का गणना का फार्मूला सर्विस हिस्ट्री होता है गुणे पंद्रह हज़ार रुपया प्लस सत्तर होता है भागे सत्तर का। लेकिन अगर pension के सीलिंग को खत्म किया जाता है तो एम्प्लॉय की pension बढ़ जाएगी। कैसे बढ़ेगी, आइए हम उदाहरण से समझ लेते हैं। मान लीजिए किसी एम्प्लॉय की salary basic salary plus DA बीस हज़ार रुपये है। अगर pension के फार्मूले से गणना करें तो उसकी pension चार हज़ार रुपये बनेगी। तो देखिए बीस हज़ार गुणे चौदह भागे सत्तर यानी कि चार हज़ार रुपये। इसी तरह जिसकी सैलरी जितनी होगी उसे उतना ज़्यादा pension भी मिलेगा और pension में उसको इतना ज़्यादा फायदा होगा। यानी कि इस प्रकार से उसकी pension तीन सौ प्रतिशत यानी तीन सौ फीसदी में उछाल आ सकता है। उदाहरण नंबर दो भी आप समझ लीजिए। मान लीजिए किसी कर्मचारी की नौकरी तैंतीस साल की है, उसकी आखिरी बेसिक सैलरी पचास हज़ार रुपया है। मौजूदा व्यवस्था के तहत pension की गणना अधिकतम पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी पर होती है। इस फार्मूले से तैंतीस साल प्लस दो बराबर पैंतीस हो गया और इसका जो तो भाग दे देंगे सत्तर इंटू पंद्रह हज़ार के फार्मूले के तहत, यानी सात हज़ार पाँच सौ रुपये ही pension मिलती है। मौजूदा व्यवस्था में अधिकतम pension है, लेकिन pension सीलिंग pension हटने पर आखिर इसका जो हिसाब किया जाएगा तो उसे पच्चीस हज़ार रुपया pension मिलेगी। मतलब तैंतीस साल प्लस दो बराबर पैंतीस हो गया, और इसके बाद में सत्तर गुणे पचास हज़ार बराबर पच्चीस हज़ार रुपये उसको मिलेगी, तो बढ़ जाएगी तीन सौ तैंतीस फीसदी सैलरी उनकी बढ़ जाएगी। बता दें epfo के नियम के मुताबिक अगर कोई कर्मचारी 20 साल या उससे ज़्यादा नौकरी करते हुए लगातार ईपीएफ में अंशदान करता है तो उसके सेवा काल में दो साल और जोड़ लिया जाता है। इस तरह तैंतीस साल की नौकरी पूरी की मगर पेंशन की गणना पैंतीस साल के लिए हो जाती है। उस कर्मचारी को सैलरी से तीन सौ तैंतीस फीसदी का इजाफा हो जाता है। दोस्तों आज की खबर इतना ही। खबर आपको समझ में आ गया होगा कि देखिए पेंशन जो बढ़ने का स्कीम है, एक बार मैं आपको मोटी मोटा में समझा देता हूँ जल्दीबाजी में। देखिए क्या होता है कि अगर जो अभी पेंशन, पेंशन आपको मिलता है वो बेसिक सैलरी आपका पंद्रह हज़ार रुपये के हिसाब से मिलता है, चाहे आपका सैलरी कितना भी हो उससे मतलब नहीं, आपका जो पेंशन बनता है वो पंद्रह हज़ार रुपये के ही हिसाब से बनता है। इस पंद्रह हज़ार को हटाने के लिए कोर्ट में अभी भी इसका केस चल रहा है। अगर ये हट जाता है तो आपकी सैलरी में जो इजाफा है, जितना सैलरी है उतने से ही आपका पेंशन भी मिलेगा। यानी कि अगर आपकी बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार जितना भी है उसी हिसाब से आपका पेंशन भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ये नियम जब अगर हाई कोर्ट में विचाराधीन है तो आप समझ के चलें कि बहुत ही जल्द इसमें आपको एक अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जैसे ही फैसला आएगा कि इस इसे हटा दिया जाए और आपके जो भी बेसिक सैलरी है न्यूनतम नहीं बल्कि हाईएस्ट बेसिक सैलरी पे आपको पेंशन दिया जाए, तो आपको यकीन माने तीन सौ तैंतीस फीसदी का बढ़ोतरी हो जाएगा पेंशन में। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि जिस प्रकार की वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।